आज की वीडियो गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है और आज हम यही जानेंगे कि भाई MMTC लिमिटेड जो कंपनी है, जो कि एक भारत सरकार द्वारा निर्मित कंपनी है, या हम कह सकते हैं भारत सरकार का ही उपक्रम है, अ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइज भी कुछ लोग इसको बोलते हैं। तो जानेंगे कि भाई इस कंपनी को लेकर आज वो कौन-कौन सी न्यूज़ हैं जो आपको पता होनी चाहिए, स्टॉक किस स्पीड से आगे बढ़ सकता है, क्योंकि ऑलरेडी आज स्टॉक लगभग नौ परसेंट के आसपास बढ़ा है और मार्केट ऑलमोस्ट ओपन ही हुई है और आप देख सकते हैं शेयर में ज़बरदस्त तेज़ी आई है। तो जानेंगे कि भाई इस तेज़ी के पीछे की वजह क्या है और कितनी ग्रोथ कंपनी आगे भी दिखाती है। तो ये सारा ओवरऑल अपडेट आज हम इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को आखिरी तक देखना ताकि आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो सके। आप देख सकते हैं 8.71% की ग्रोथ आपको इधर नज़र आ रही है। वहीं अगर आप पाँच दिन पहले इस कंपनी में पैसा लगा दिए होते तो आपको 28% का रिटर्न मिलता। यानी कि जो लोग पाँच दिन पहले इस कंपनी को समझ गए उन्होंने अच्छा खासा पैसा बनाया है, और जो लोग एक महीने पहले इस कंपनी में निवेश कर गए थे उनको 45% का रिटर्न, एक साल वाले 200% का रिटर्न बना चुके हैं, और जो पाँच साल से इन्वेस्टेड हैं वो लगभग 500% का रिटर्न इस कंपनी में बना चुके हैं। क्योंकि आ, हम कह सकते हैं कि 2019 में ये स्टॉक सिर्फ उन्नीस रुपये का ही था और धीरे-धीरे बढ़ते बढ़ते आज ये स्टॉक एक सौ चौदह रुपये पे ट्रेड कर रहा है। तो ग्रोथ तो कंपनी में हुई है और जिस स्पीड से कंपनी बढ़ रही है ये काफ़ी पॉजिटिव पॉइंट है और इसी वजह से ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है। तो हम यही समझेंगे कि भाई बेसिकली अब आगे हमें क्या देखने को मिल सकता है इस कंपनी के रिगार्डिंग। यहाँ पर आप देखेंगे तो मैंने मनी कंट्रोल के ऊपर MMTC लिमिटेड का स्टॉक खोला हुआ है। लगभग 9.20% की ग्रोथ आपको इधर देखने को मिल रही है। और सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट जो इस कंपनी का है वो है वॉल्यूम। वॉल्यूम में ज़बरदस्त तेज़ी है। जैसे कल तीन करोड़ का वॉल्यूम ट्रेड हुआ था और आज मार्केट ऑलमोस्ट ओपन ही हुई है, तीन करोड़ का वॉल्यूम ट्रेड हो चुका है। यानी कि आज लगभग नौ से दस करोड़ के वॉल्यूम पे कंपनी जाने वाली है। अगर वॉल्यूम हाई होता है किसी भी कंपनी में, अगर वॉल्यूम हाई होता है तो अच्छा संकेत माना जाता है, यानी कि इन्वेस्टर और ट्रेडर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं इस कंपनी में। और यही संकेत दिखाता है कि भाई हाई वॉल्यूम हाई गेन, और अगर ऐसा हो रहा है तो ये पॉजिटिव सिग्नल है। यहाँ पर हमें दोनों सिचुएशन देखने को मिल रही हैं, गेन भी काफ़ी हाई हो रहा है और वॉल्यूम भी काफ़ी हाई हो रहा है, तो ये संकेत अच्छा है इस कंपनी के रिगार्डिंग। एक इन्वेस्टर अगर इन्वेस्ट करना चाहता है तो हम कह सकते हैं कि पॉजिटिव सिग्नल ये कंपनी दे रही है। थोड़ा और ऊपर चलने के बाद हमें देखने को मिलेगा एडवांस चार्ट, जिसमें हमें क्लियर नज़र आता है कि भाई तेईस जुलाई से स्टॉक कंटिन्यूसली बढ़ा है और इसमें अच्छी खासी ग्रोथ भी हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सौ पंद्रह रुपये पे स्टॉक आ चुका है और आज काफ़ी तगड़ी स्पीड में हमें बढ़ता हुआ ये नज़र आ रहा है।
अब सीधा मुद्दे की बात कर लेते हैं और हम समझने की कोशिश करते हैं कि भाई बेसिकली एनएससी के ऊपर क्या डाटा परफॉर्म हो रहा है, किस तरह से कंपनी हमें देखने को नज़र आ रही है। मैं हूं एनएससी के ऊपर और मैंने mmtc लिमिटेड का स्टॉक खोला हुआ है और यहाँ पर हम समझने की कोशिश करेंगे कि भाई चल क्या रहा है। उसके बाद हम कंपनी को लेकर जो भी न्यूज़ हैं, जो भी अपडेट्स हैं, कंपनी जिस सेक्टर से बिलोंग करती है उस सेक्टर को लेकर जो भी न्यूज़ है उन सब पे हम चर्चा करेंगे। आप इधर देखेंगे तो जो नंबर ऑफ़ ट्रेड हैं या हम बोलें ट्रेड इन्फॉर्मेशन है, इसमें हमें क्लियर नज़र आ रहा है कि लगभग 39 लाख स्टॉक्स को सेल किया जा रहा है। 39 लाख ना बोलकर हम अगर 40 लाख बोलें तो भी कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ऑलमोस्ट 40 लाख के क्लोज ही है। 40 लाख स्टॉक्स को अभी सेल किया जा रहा है इन्वेस्टर्स के जरिए और ये वही इन्वेस्टर हैं जो पहले इस कंपनी में इन्वेस्टेड थे, यानी पहले इस कंपनी के स्टॉक्स को इन्होंने ख़रीदा हुआ था, लेकिन अब हो सकता है कि भाई प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं ये लोग, हो सकता है कि भाई इनको अब कुछ खास पोटेंशियल इस कंपनी में दिख नहीं रहा, इसलिए वो इतनी बड़ी सेलिंग रख रहे हैं। अब यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि भाई सेलर्स ही एक्टिव हैं, यहाँ पर एक्टिव बायर्स भी हैं, खरीदने वाले भी हैं और लगभग 16 लाख स्टॉक्स को वो अभी खरीद सकते हैं। बट पॉइंट वही है कि बाइंग क्वांटिटी और सेलिंग क्वांटिटी के जो कंपैरिजन्स हैं इसके अकॉर्डिंग जो सेलर्स हैं वो ज़्यादा एक्टिव हैं, सेलिंग ज़्यादा हो रही है, यानी कि ख़रीदा कम जा रहा है और बेचा ज़्यादा जा रहा है स्टॉक को, और इस वजह से स्टॉक में हमें डाउनफॉल भी देखने को मिल सकता है। लेकिन सिनेरियो ऐसा हमें क्रिएट होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। सिनेरियो तो यही है कि भाई स्टॉक में ज़बरदस्त तेज़ी आ रही है और यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है कि भाई सेलर्स ज़्यादा एक्टिव हैं, तो हम कह सकते हैं कि भाई स्टॉक काफ़ी तेज़ी से बढ़ने के बाद एकदम नीचे भी गिर सकता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बाकी अगर इस तरह की मैसिव ग्रोथ हो रही है तो कोई तो ऐसी न्यूज़ होगी जो कि कंपनी छुपाए बैठे है, तो हम एक बार उस न्यूज़ को भी खकोलने की कोशिश करेंगे और अगर हमें न्यूज़ नहीं मिलती तो फिर ये एक वैसे ही ऑर्डिनरी उछाल है और ये कभी भी नीचे गिर सकता है। अब हम थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि मैं हिस्टोरिकल डेटा आपके सामने रखता हूँ। कंपनी का हिस्टोरिकल डेटा तो ये कहता है कि भाई कंपनी में 29 जुलाई को कुछ खास नंबर ऑफ़ ट्रेड नहीं हुए थे जो 26 जुलाई को हुए थे, यानी कि कंपनी ने अपने नंबर ऑफ़ ट्रेड को घटाकर ये साबित किया है या ये दिखाया है कि भाई इसमें जो ये उछाल आया है ये टेम्परेरी है, परमानेंट नहीं है। यहाँ पर हमें ये भी देखने को मिल रहा है कि भाई कंपनी का अगर स्टॉक इसी तरह से ग्रो करता रहा तो ये एक सौ दस तक जा सकता है, लेकिन अभी आप इधर देखेंगे तो 114 पे ऑलरेडी हिट कर चुका है, यानी कि प्री ओपन मार्केट के जो कैलकुलेशंस थी उन सबको ये पार कर चुका है और पार करके भी कंपनी अपर सर्किट्स में आपको नज़र आ सकती है अगर सिचुएशन ऐसी रही तो। बाकी कंपनी का ट्रेड इन्फॉर्मेशन तो यही दिखा रहा है कि भाई सेलर्स ज़्यादा एक्टिव हैं, जो कि अच्छा संकेत नहीं है। और लेकिन यहाँ पर जो कंपनी का चार्ट है और जो ग्रोथ है वो बहुत पॉजिटिव है और लगभग 10.44% की ग्रोथ कंपनी ने इधर करी है।
अब बात करते हैं न्यूज़ की। तो मैं हूं गूगल पे और मैंने mmtc share खोला हुआ है। मैं इधर न्यूज़ पे क्लिक करता हूं तो मेरे सामने जो latest news है पाँच पाँच दिन पुरानी है और यहाँ पर कहीं भी हमें mmtc के बारे में कुछ खास अपडेट देखने को नहीं मिलती। इसको हम 24 फोर आवर के टाइम फ्रेम में करते हैं तो कोई न्यूज़ देखने को नहीं मिलती। पास्ट वीक में करते हैं तब जाके हमें कुछ न्यूज़ देखने को मिलती हैं जो कि सारी पुरानी है। और mmtc को लेकर कुछ खास न्यूज़ नहीं है। ये उन स्टॉक्स के बारे में बताया गया जो मोस्ट एक्टिव स्टॉक हैं, जो अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं, उनमें से mmtc का नाम आ रहा है। तो इधर तो कोई न्यूज़ नहीं है, लेकिन अगर आप इधर देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि जो mmtc लिमिटेड को लेकर डॉक्यूमेंट्स के अंदर 9 घंटे पहले ही कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट की बात कही गई है। यानी कंपनी अपने लेटेस्ट फाइनेंशियल रिजल्ट जल्द ही अप्रूव करने वाली है। इस पीडीएफ को मैं आपके सामने खोल के दिखा देता हूँ। फिलहाल डाउनलोड हो रहा है ये। अब हम इसको ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद ये हमारे सामने जो ऑफिशियल पीडीएफ है कंपनी की खुल जाती है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा mmtc का लोगो और थोड़ा नीचे चलने के बाद आपको देखने को मिलेगी डेट और यहाँ पर क्लियरली लिखा है कि भाई जो 30 जून 2024 का जो क्वार्टरली रिजल्ट है उसकी अप्रूवमेंट कंपनी जल्द ही लाने वाली है और ये आपको जल्द ही देखने को मिल सकते हैं। फ़िलहाल अभी यहाँ पर मुझे जो लेटेस्ट डेट नज़र आ रही है वो 9 अगस्त 2024 की आ रही है, यानी कि 9 अगस्त 2024 को कंपनी के लेटेस्ट क्वार्टरली रिजल्ट आपको अपनी स्क्रीन पे देखने को मिल जाएंगे। और अगर आप ये जानना चाहते हैं कि भाई कैसे कंपनी के लेटेस्ट क्वार्टरली रिजल्ट रहेंगे, क्या ग्रोथ होगी क्या नहीं होगी, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि जो भी अपडेट होती है mmtc के रिगार्डिंग वो मैं सबसे पहले आपको इस चैनल पे बताने की कोशिश करता हूँ। आपको बताने की कोशिश करता हूँ कि भाई चल क्या रहा है कंपनी में, क्या इन्वेस्टर ट्रेडर कर रहे हैं, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको मैं देता रहता हूँ। बट मैं एक बात बहुत क्लियर करना चाहूँगा कि मैं आपको कभी भी किसी भी तरह से इस कंपनी के regarding buy sell hold recommendation नहीं दूंगा, ना ही मैं आपको कोई फाइनेंशियल एडवाइस दूंगा। अगर न्यूज़ होगी, अपडेट होगी तो वो सब आपके लिए कवर की जाएंगी। यहाँ पर आप कुछ इंपॉर्टेंट रेशोज़ पे नज़र डाल लेते हैं, क्योंकि अब क्वार्टरली रिजल्ट आने वाले हैं तो इन रेशोज़ में बदलाव तो ज़रूर होगा। मार्केट कैप की बात करें तो सत्रह हज़ार करोड़ की कंपनी है मार्केट कैप के लिहाज से। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय और रिटर्न ऑन इक्विटी कंपनी का बहुत एवरेज है, दस परसेंट के आसपास हम लेकर चलेंगे। फ्री कैश फ्लो कंपनी का अभी भी माइनस में है, लगभग तीन सौ करोड़ या साढ़े तीन सौ करोड़ के आसपास। पाँच साल में जो सेल कंपनी ने बढ़ाई है वो भी 82 परसेंट डाउन करी है, मतलब इंक्रीज़ नहीं करी है कंपनी ने अपनी सेल। और कंपनी का जो काम है वो ट्रेडिंग का है। कंपनी ट्रेड करती है अलग-अलग मटेरियल्स जो कि अलग-अलग कंट्रीज़ में पहुंचाए जाते हैं। कुछ प्रीसियस मेटल्स होते हैं, अग्रो प्रोडक्ट्स होते हैं, फर्टिलाइज़र, केमिकल्स, कोल, हाइड्रोकार्बन, ऐसे बड़े और काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट या फिर प्रोडक्ट्स को कंपनी एक जगह से दूसरी जगह सप्लाई करती है। कंपनी का पाइटोसिक स्कोर फोर है, यानी कंपनी फाइनेंशियली अभी थोड़ी वीक चल रही है। बाकी गाइज ओवरऑल जो अपडेट्स थी मैंने आपके सामने शेयर की, जिसमें हमें एक बात बहुत क्लियर नज़र आ रही है। हो सकता है कि शेयर प्राइस कंपनी के लेटेस्ट क्वार्टरली रिजल्ट की अनाउंसमेंट की वजह से बढ़ रहे हैं और हो सकता है कि भाई कंपनी को लेकर कोई बड़ी न्यूज़ आने वाले टाइम में आपको देखने को मिल सकती है।
यहाँ पर अब बड़ी न्यूज़ क्या होगी वो तो आगे ही पता चलेगा। फिलहाल अभी तक तो कोई भी न्यूज़ नहीं है जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। ये हो सकता है कि भाई मैं वीडियो शूट कर दूँ और अपलोड कर दूँ, एकदम न्यूज़ आ जाए, इसके बारे में कुछ कह नहीं सकते। लेकिन आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है ताकि अगर कोई भी न्यूज़ आती है या तो आपको शॉर्ट्स में मिल जाएगी या फिर आपको लॉन्ग वीडियो में मिल जाएगी। बाकी गाइज़ किसी भी तरह का बाय सोलो रिकमेंडेशन नहीं है। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.